सवाल दस कुमार चरित्र की रचना किसके द्वारा की गई थी? A. Surdas, B. Dandin, C. Tulsidas, D. Kalidas. सही उत्तर है बी. डंडिन। सवाल कुमार संभव महाकाव्य की रचना किसके द्वारा की गई थी? A. Banabhatta, B. Chand Bardai, C. Harisena, D. Kalidas. सही उत्तर है द. कालिदास। सवाल इतिहास के पिता की उपाधि सही रूप से संबंधित है। A. Herodotus, B. Euripides, C. Thucydides, D. Socrates. सही उत्तर है ए. हेरोडोटस। सवाल मुद्रा राक्षस के लेखक निम्नलिखित में से कौन थे? अ. Ashvaghosha, B. Vishakhadatta, C. Kalidas, D. Bhasa. सही उत्तर है बी. विशाखादत्त। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास द्वारा नहीं लिखा गया था? A. Malavikagnimitram, B. Abhijnana Shakuntalam, C. Kumar Sambhavam, D. Janaki Haranam. सही उत्तर है द. जानकी हरणम। सवाल कह्न की पुस्तक का क्या नाम है? A. Arthashastra, B. Indica, C. Purana, D. Rajatarangini. सही उत्तर है द. राजतरंगिणी। सवाल कह्न द्वारा लिखित राजतरंगिणी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए. चंद्रगुप्त के शासनकाल, बी. गीतों का संकलन, सी. कश्मीर का इतिहास, डी. कृष्णदेव राय का शासनकाल। सही उत्तर है सी. कश्मीर का इतिहास। सवाल अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई थी? A. Vedvyas, B. Panini, C. Shukdev, D. Valmiki.
सही उत्तर है बी पाणिनि। सवाल चरक संहिता निम्नलिखित में से किस विषय से संबंधित है? ए अर्थशास्त्र, बी राजनीति, सी चिकित्सा, डी धर्म। सही उत्तर है सी चिकित्सा। सवाल वराहमिहिर की पंच सिद्धांतिका किस पर आधारित है? ए फारसी खगोल विज्ञान, बी ग्रीक खगोल विज्ञान, सी ईरानी खगोल विज्ञान, डी मेसोपोटामिया खगोल विज्ञान। सही उत्तर है बी ग्रीक खगोल विज्ञान। सवाल निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ए कालिदास रघुवंश, बी भासा स्वप्नवासवदत्तम, ग सुबंधु कादम्बरी, द हर्ष रत्नावली। सही उत्तर है ग सुबंधु कादम्बरी।